Hello friends, welcome to my channel technical trick. Friends, मैं आज आप लोगों को एक एल एम तीन सौ सत्रह टी आई सी से voltage regulator बना के दिखाऊंगा। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोग देख सकते हैं ये एक एल एम तीन सौ सत्रह टी आई सी है और हम एक पोटेंशियोमीटर ले लेंगे हंड्रेड के का। फिर इस आई सी के पहले वाले पिन से इस पोटेंशियोमीटर की तीन नंबर पिन पर हम सोल्डिंग कर लेंगे। ये आईसी पहले वाला पिन और दूसरे वाले पिन पे हम एक वन के का रजिस्टर सोल्डिंग कर लेंगे। फिर हम दो वायर लेंगे, इन दो वायर को पोटेंशियोमीटर की बीच वाले पिन पर सोल्डिंग कर लेंगे। यहाँ पर हमें वोल्टेज नेगेटिव की इनपुट देनी है और इस आईसी से एक वायर लेके बीच वाला पिन से सोल्डिंग कर लेंगे। अच्छे तरह से सोल्डिंग करने के बाद हम एक दूसरा वायर लेके इस आईसी के तीन नंबर पिन पर सोल्डिंग कर लेते हैं। अच्छे तरह से सोल्डिंग कर लेंगे। सोल्डिंग करने के बाद हम एक हीटसिंक लेकर इस आईसी को इस हीटसिंक के ऊपर अच्छी तरह से नट से कस लेंगे। फिर इसका, इस आईसी का जो तीन नंबर पिन पर और इस पोटेंशियोमीटर के बीच वाले पिन पर जो वायर लगा हुआ है, इन दोनों को हमें बैटरी से कनेक्ट कर लेंगे। आईसी के पिन से जो वायर निकलता है उससे बैटरी के पॉजिटिव के साथ सोल्डिंग कर लेंगे। फिर हम एक ट्वेल्व वोल्ट का बल्ब ले लेंगे। इस बल्ब में इस जो आईसी से आउटपुट वायर निकला था वो सोल्डिंग कर लेंगे। इस आईसी में जो पहले वाला पिन वो एडजस्ट के लिए होता है, बीच वाला पिन वोल्टेज आउट और तीन नंबर वाला पिन वोल्टेज इनपुट के लिए होता है। फिर इसे इस पोटेंशियोमीटर के बीच वाले पिन को हमें बैटरी के नेगेटिव के साथ सोल्डिंग कर लेते हैं। अच्छी तरह से सोल्डिंग करने के बाद आप लोग देख सकते हैं हमारा ये रेगुलेटर बिल्कुल अच्छे से वर्क कर रहा है। हम पोटेंशियोमीटर को बढ़ा करके देखेंगे। आप लोग देख सकते हैं ये बल्ब बिल्कुल अच्छे से ग्लो कर रहा है और धीरे-धीरे डिम भी कर रहा है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताइए और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।